Cancer होता है सिर्फ एक को, लेकिन असर पूरे परिवार पर, प्रियजनों पर। शारीरिक, भावनात्मक, आर्थिक, जिंदगी के सब पहलू प्रभावित। सुने कुछ सर्वाइवर्स की आत्मबीती, उनके अनुभव। वो उस रास्ते चल चुके हैं जहां शायद आप आज हैं। उन्हें विश्वास है कि जो वो कर पाए वो आप भी कर सकते हैं। Anil Ahluwalia, काम में डूबे रहने वाले सफल व्यवसायी, जिंदगी बढ़िया चल रही थी जब अचानक पता चला कि पत्नी को Cancer है।
Carcinoma grade 3. I didn't know what. I just didn't know what to do.
सन्न रह गया।
I would say the first reaction was shock.
मैं कहूंगा कि पहली प्रतिक्रिया सन्नाटा, फिर लगा कि गलत है, हो ही नहीं सकता, हमें नहीं, उनसे गलती हो गई है।
It did progress to denial कि यार ये तो गलत है, ये हो नहीं सकता, they've got it mixed up. It seeps in
फिर समझ आ जाता है कि भैया है,
that boss, if you have no hope, you can't do anything about it.
कुछ और कर नहीं सकते। ख्याल आते हैं, हम क्यों,
Obviously, all those questions, why me? Why did it happen?
हमने किसी का क्या बिगाड़ा,
क्या गलत किया था लाइफ में,
क्या गलती कर दी जिंदगी में, हमने तो किसी का कुछ बुरा नहीं किया।
किसी का कोई बुरा भी नहीं किया, so why me? But there is no answer, you there is no answer to why.
लेकिन इसका जवाब नहीं, और आपको सामना तो करना ही है।
It is there. You got to deal with it. Be open about it.
खुलापन रखें, दोस्तों से बात करें, सहयोगियों से भी, डॉक्टरों से बात करें।
Talk to them. Because talking
बात करना अपने आप में मन को शांत करता है। आप बात करते हैं, लोग सुनते हैं, आपको सलाह देते हैं।
and it gets out of your. She said, what use is it that breast to you now?
मेरे मित्र ने कहा, उस स्तन का अब क्या उपयोग, क्या सोच रहे हो?
Why me? It gives you a lot of thought. So Ruby is not her hair.
बात समझ आती है। Ruby उसके बाल, उसका शरीर नहीं।
Ruby is not her Ruby is the person.
Ruby वो इंसान है जो वो है।
Once you understand, I believe that as a spouse,
एक बार ये समझ आ जाए तो आपको अपनी पत्नी को ये समझाना जरूरी कि बालों में क्या रखा है।
you have to give the comfort first. That Ruby hair is not.
It has made me a better person.
मैं बेहतर इंसान बन गया हूं।
It has made me realize that
मुझे समझ आ गया है कि मुझे पता ही नहीं था कि मेरे लिए कौन और क्या ज्यादा अहम।
more in life.
मुझे जिंदगी अपने काम के अलावा भी समझ आई है।
Than my It made me realize that my wife
समझ आया है कि मेरी पत्नी एक इंसान है और मेरे बच्चों को मेरी जरूरत है।
is It made me realize that
मैं अपने परिवार के ज्यादा करीब हूं। अफसोस है कि कैंसर से पहले ऐसा क्यों नहीं था।
I always regret that why I was not like this.
जब जिंदगी में कैंसर आया तब रूबी और अनिल का बेटा 17 साल और बेटी 14 थी। सब डर गए, विचलित, सकपकाए। आज उस मुश्किल समय को याद करते हैं तो जिंदा होता है एक एहसास कि किस तरह उस मुश्किल समय में एक दूसरे का सहारा बनकर गुजारे वो दिन। उनका मंत्र था, बात करो, जानकारी बांटो, मन की बात भी, हौसला बढ़ाते रहो और Doctor पर विश्वास रखो।
Ruby never wanted to take chemotherapy.
Ruby chemo लेना ही नहीं चाहती थी।
And it is her son,
ना Doctor, ना मैं, ना उसके माँ बाप,
not the doctor, not me, not her parents, who could convince her to take it.
कोई उसे समझा ही नहीं पा रहा था।
It is her son who told her that you have to take chemotherapy and you have to take it for me.
Arjun, हमारे बेटे ने उसे राजी किया कि Chemotherapy तो लेनी है, मेरे लिए, परी के लिए।
And that is when I think she decided that she needs to go through this painful treatment.
और तब जाकर रूबी राजी हुई। हम तो कोशिश करके हार गए थे।
Otherwise, we were just breaking our heads on the wall, and she was adamant that she is not going to take it.
I didn't know how to react. So my first reaction was the thought that I was going to lose my mother.
मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा था कि क्या करूं।
It was very negative, but that was my first thought.
पहला ख्याल, mummy नहीं बचेगी।
What would I do?
उल्टी सोच थी, मैं क्या करूंगी।
A panic just struck me, and I didn't know what I have to do next.
बहुत डर गई थी। मैं रोने लगी।
And I burst out in tears. And then my mother just held me and she told me that I will not let anything happen to me that will affect your smile.
mummy ने तब मुझसे कहा कि मैं अपने आप को कुछ ऐसा नहीं होने दूंगी जिससे तुम मुस्कुराना बंद कर दो।
I think it's very important to be strong, to stand by the person, the patient in the family, even if it's a distant relative, and definitely if it's your mother or your father, because what they want at the end of it is not their strength, it's just you to be happy.
मुझे लगता है कि हौसला रखना बहुत जरूरी और मरीज का साथ देना भी जरूरी, फिर वो दूर का रिश्तेदार हो या आपके माँ बाप। उनकी सबसे बड़ी ताकत आपका ठीक रहना है, ये कि आप संभले हुए हो।
They want to know that you're going to be okay. So you need to show them that you are going to be okay and that you want them to be okay.
जरूरी है उन्हें दिखाना कि आप ठीक हैं और चाहते हैं कि वो भी ठीक हों।
So I think it's very important to speak to them, to let out your tears in front of them, and then smile and, give them a word or two of comfort.
साथ रहें, साथ रो भी लें, लेकिन साथ रहें।
You come together, then you have to Basically gather your feelings and be the strong ones in the support, be the support field towards your mom, because she's the one who's going through everything and you're the one who's not going through anything, so you have to support her rather than getting stressed and getting pulled out of it and then running away from the situation.
मजबूत रहिए, सहारा दीजिए, अपनी मां को सहारा दीजिए। वो गुजर रही हैं इस बीमारी से, इलाज से। आपको साथ रहकर सामना करना चाहिए।
Actually, as far as I am concerned, Anil had taken over the charge of of my treatment.
मैं तो यही कहूंगी कि मेरे इलाज का पूरा जिम्मा Anil ने ले लिया था, और आप भी अपने परिवार के किसी को अपने इलाज की जिम्मेदारी दें और बस इलाज कराएं।
So whoever is going through a treatment and has a member in the family who can take charge of the treatment part, I think one should just relax.
सलमा और उनके पति संदेश सफल, खुश और साथ। जिंदगी खुशनुमा थी और फिर उठाया सर Cancer ने। अचानक, अनचाहा Cancer का सामना उन्होंने इस तरह किया, एक साथ, संयम और विश्वास के साथ।
Because I was a working man. So there was not possible for me to be there with her every day.
मैं काम करता हूं और हर समय पत्नी के साथ रहना नामुमकिन था, लेकिन मेरी माँ, उसकी माँ, बहन, दोस्त, कोई ना कोई उसके साथ रहता, उसे अकेला नहीं छोड़ते।
So what we would do is my mother, her mother, her sister, they would keep alternating and ensuring that at least she was not alone at home. Her best friends would come in, our friends would come in. So they would keep alternating. And sometimes she be left alone to herself, at least during the first few months.
पहले कुछ महीना कोई ना कोई उसके साथ रहता, उसका साथ देता।
I was the
chemo शुरू हुई तो मैंने खुद उसके बाल उतार दिए
and I always encouraged her to walk out without.
और मैं तो हमेशा उसे घर के बाहर बिना बालों के जाने को कहता।
I do not understand why does baldness has to be okay, and if being within a house, I mean, being within a house is not good.
मुझे तो समझ ही नहीं आता कि गंजे होने में इतनी बड़ी क्या बात है। चार दीवारी में बंद होना अच्छा नहीं, और सलमा जैसी है, मैं जानता था कि वो घुट जाएगी।
And I know, knowing her, I know the fact that had she been sitting inside the house, she would have kind of secluded herself, which does not help.
Cancer हो तो 70% शारीरिक सामना है, 30% लड़ाई मानसिक।
See, once you get cancer, it is 30% a physical battle, 70%
When you talk of sexual activity and intimacy, it's important to understand that even though physically capable, the woman may choose to abstain from intimacy, and that's okay for a little while.
समझना जरूरी कि Cancer इलाज के समय अंतरंग संबंधों में फर्क आ सकता है। हो सकता है कि महिला की इच्छा ना हो, कुछ समय तक ठीक है, उसे समय दें, उसे अपने नए रूप, अपने शरीर के प्रति आश्वस्त होने दें।
It's okay to give her time to get used to it. It's okay to give her time to just sort of adjust. On the other hand, she may need to feel loved.
लेकिन जरूरी है उसे एहसास हो कि आप उससे प्रेम करते हैं, इजहार करें।
She may need to feel connected. So this again comes down to the nuances of each individual person, each individual couple. Your children at a certain age, and make no mistake, children are very resilient.
आपके बच्चे एक उम्र के बाद मजबूत होते हैं। हम भले ही उन्हें कमजोर समझें, एक उम्र के बाद उन्हें बताना जरूरी।
We don't give them enough credit for how resilient they are. But at a certain age, it's better to tell them and to reassure them that yes,
बताएं कि ऐसा ऐसा है,
but I'm resilient, I'm getting everything that I need, and it's going to be okay.
लेकिन उन्हें भरोसा दिलाएं, उन्हें कहें कि हम उसका सामना कर रहे हैं।